सरल करें। तो क्वेश्चन नंबर पहला है आठ प्लस चार, आठ प्लस चार भागा चार प्लस दो। तो यहाँ पे देखिए छोट छोटा कोष्टक लगा हुआ है आठ प्लस चार में और चार प्लस दो में, दोनों में छोटा कोष्टक लगा हुआ है। तो पहले कोष्टक हल करते हैं, उसके बाद भागा गुना जोड़ घटाओ। ठीक है, तो पहले कोष्टक, कोष्टक के बाद भागा, भागा के बाद गुना, गुना के बाद जोड़, जोड़ के बाद घटाओ। तो यहाँ पे होगा देखिए आठ चार बारह भागा चार और दो कितना होगा छः। अब देखिए तो कोष्टक हम दोनों हल कर लिए हैं, आठ और चार कितना हुआ बारह भागा चार प्लस दो कितना हो गया छः। ठीक है, तो कोष्टक दोनों हल हो गया है। अब हम भाग की क्रिया करेंगे। तो बारह भागा छः है, यानी बारह छः से किसको भागा देना है बारह को। तो कितना बार में आता है बारह, छः दूनी बारह, छः से बारह दो बार में लगता है, तो इसका आंसर हो जाएगा दो पहला का। दूसरा है बयालीस भागा सात गुने दो। तो देखिए बयालीस भागा सात गुने दो, सात गुने दो कोष्टक में है, इसीलिए पहले कोष्टक का कोष्टक को हल करेंगे, उसके बाद भाग की क्रिया करेंगे। ठीक है, तो कोष्टक में क्या क्या है सात गुने दो, तो सात गुने दो कितना होगा सात दूनी चौदह। अब देखिए चौदह से किसको भाग देना है बयालीस को, तो चौदह तिया कितना होता है बयालीस, यानी इसका आंसर हो जाएगा तीन। क्वेश्चन नंबर तीन में देखिए इस तरह का, देखिए इस तरह जब कोष्ठक हो तो इसको बोलेंगे मध्यम कोष्ठक या मंझली, मंझला कोष्ठक बोलेंगे इसको। ठीक है, तो मंझला कोष्ठक या मध्यम कोष्ठक इस तरह का जब भी दिखे तो क्या बोलेंगे मंझला कोष्ठक या मध्यम कोष्ठक। तो यहाँ पे मंझला कोष्ठक और छोटा कोष्ठक लगा हुआ है। ठीक है, तो पहले छोटा कोष्ठक हल करेंगे, उसके बाद मध्यम कोष्ठक हल करेंगे। देखिए ये वाला, इसको मध्यम कोष्ठक ही बोलेंगे, ठीक लग रहा है मध्यम। तो देखिए तो पहले छोटा कोष्ठक होगा हल, छोटा कोष्ठक को हल करेंगे, उसके बाद मध्यम कोष्ठक, और अगर बड़ा कोष्ठक भी है तो उसके बाद बड़ा कोष्ठक हल करते हैं। तो यहाँ पे हम हल करेंगे पहले अठारह प्लस सत्रह कितना हो गया, पहले हम मध्यम कोष्ठक को इस तरह लगा लेंगे। ठीक है, उसके बाद अठारह प्लस सत्रह कितना हो गया आठ सात पंद्रह, हाथ में रहा एक, एक एक दो एक तीन, यानी पैंतीस हो गया, पैंतीस। अब छोटा कोष्ठक को हटा देंगे क्योंकि हल हो चुका है, तो इसीलिए छोटा कोष्ठक को अब हटा देंगे। तो यहाँ पे छोटा कोष्ठक नहीं लगाएंगे क्योंकि छोटा कोष्ठक में जो है उसका उसको हम हल कर दिए हैं, यानी जोड़ है तो जोड़ कर दिए हैं।
तो पैंतीस भागा पाँच, अब देखिए मध्यम कोष्टक को हम बंद कर देंगे, ठीक है, मध्यम कोष्टक को बंद कर दिए हैं। अब इधर है भागा सात, तो इधर लिख देंगे हम। अब हम हल करेंगे मध्यम कोष्टक को, यानी ये वाला कोष्टक को अब हल करेंगे। तो पाँच से किसको भागा देना है, पैंतीस, तो कितना आएगा सात, क्योंकि पाँच सते पैंतीस होता है तो सात आएगा। अब अब इसको लिख लेंगे सात भागा सात, यानी देखिए पाँच से सात बार में पैंतीस भाग हो चुका है, तो इसलिए मध्यम कोष्टक को अब हटा देंगे। जब पूरा हल हो जाए तो कोष्टक हम हटाते जाएंगे। जैसे यहाँ पे छोटा कोष्टक हटाएं उसी तरह यहाँ पे मध्यम कोष्टक को हटा देंगे। तो अब क्या है, सात से सात को भागा देना है, तो कितना आ जाएगा आंसर एक, यानी तीसरा का आंसर कितना हो गया एक। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, चौंतीस प्लस पच्चीस भागा तीन गुना पाँच माइनस तीन, तो इसको अब हल करेंगे। तो देखिए चौंतीस प्लस छोटा कोष्टक है, उसके बाद यहाँ भी देखिए छोटा कोष्टक है, तो पहले छोटा कोष्टक हल करेंगे। तो चौंतीस प्लस पच्चीस भागा पाँच कितना होगा, पाँच से पच्चीस में भाग देंगे तो कितना आएगा पाँच। देखिए पच पच्चीस पच्चीस होता है तो पाँच से पच्चीस में भाग देने पे पाँच आएगा गुना। अब यहाँ पे भी छोटा कोष्टक है तो इसको भी हल कर लेंगे, तो पाँच में से तीन घटाना है तो दो आएगा, यानी पहले छोटा कोष्टक को हम हल करके छोटा कोष्टक को हटाते जाएंगे। देखिए यहाँ पे हल किए तो पाँच से पच्चीस में भाग दिए तो पाँच आया, उसी तरह पाँच में तीन यहाँ पे घटाना है तो घटाए तो कितना आया दो। तो अब हम देखिए यहाँ पे जोड़ का चिन्ह है, यहाँ पे गुना है, तो जोड़ है और गुना है तो गुना होगा पहले, उसके बाद जोड़ होता है। जोड़ और गुना जब रहे तो पहले गुना करेंगे, तो चौंतीस प्लस पाँच गुने दो कितना होगा दस, पाँच दूनी दस, यानी इसका आंसर कितना हो गया चौंतीस दस चौवालीस, यानी इसका आंसर हो गया चौवालीस। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का क्वेश्चन है, माफ कीजिएगा क्वेश्चन नंबर पाँच का देखिए क्या क्वेश्चन है, पंद्रह गुने तीन भागा तीन गुने तीन माइनस यानी घटाओ दो प्लस छः गुना छः घटाओ चार। तो पहले कोष् छोटा कोष्टक हल करेंगे, तो देखिए पंद्रह गुने तीन कितना होता है पैंतालीस, भाग का चिन्ह है तो हम यहाँ पे भाग का चिन्ह देंगे, तीन गुने तीन ये भी कोष्टक में है तो इसको भी हल कर लेंगे, तीन तिहाई नौ। अब ये सबको हम लिख लेंगे माइनस दो प्लस छः गुना, अब छः माइनस चार ये भी कोष्टक में है तो इसको भी हल कर लेंगे, तो छः में से चार गया दो, अब देखिए भाग है, घटाव है, जोड़ है, गुना है, तो पहले भाग की क्रिया होगा, उसके बाद गुना, उसके बाद जोड़ और अंत में घटाव। तो देखिए नौ से पैंतालीस में भाग देना है तो नौ पच्चीस पैंतालीस माइनस दो प्लस, अब देखिए घा पहले भाग की क्रिया कर दिए, अब हम गुना की क्रिया करेंगे। तो छः गुने दो कितना होगा, बारह। देखिए छः गुने दो गुना की क्रिया इसके साथ, तो छः गुने दो बारह। अब क्या करेंगे, जोड़ करेंगे। तो देखिए बारह पाँच कितना हो गया, सत्रह माइनस दो, यानी ये देखिए पाँच प्लस में है यानी जोड़ है में है, इसके आगे घटाव का चिन्ह नहीं है तो ये जोड़ में है। और बारह भी देखिए बारह के आगे भी जोड़ का चिन्ह है, तो पहले ये दोनों को जोड़ेंगे तो बारह और पाँच जोड़ेंगे तो सत्रह आएगा, सत्रह में से दो गया तो इसका आंसर कितना हो गया देखिए पंद्रह। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर हो गया पंद्रह, सत्रह में से दो घटा दिए, अंत में घटाव की क्रिया होता है। क्वेश्चन नंबर छः, पाँच प्लस मध्यम कोष्ठक सात प्लस छोटी कोष्ठक पाँच गुने तीन छोटी कोष्ठक बंद माइनस छोटी कोष्ठक आठ भागा चार फिर छोटी कोष्ठक बंद फिर मध्यम कोष्ठक। तो यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन दिया हुआ है, तो पहले हम क्या करेंगे, मध्यम कोष्ठक को बाद में, पहले छोटी कोष्ठक को हल करते हैं, उसके बाद मध्यम कोष्ठक। ठीक है, तो मध्यम कोष्ठक को हम इसी तरह रहने देंगे अभी। ये देखिए पाँच है तो पाँच प्लस मध्यम कोष्ठक सात प्लस छोटी कोष्ठक हल करेंगे तो पाँच गुने तीन कितना हुआ, पंद्रह माइनस, अब यहाँ भी छोटी कोष्ठक है तो इसको भी हल कर लेते हैं, तो चार से किसको भागा देना है, आठ को, दो आएगा। अब मध्यम कोष्ठक को बंद कर देंगे। ठीक है, अब हो गया पाँच प्लस, अब मध्यम कोष्ठक में हल करेंगे तो पहले मध्यम कोष्ठक में क्या होगा, जोड़ है और घटाव है, तो पहले जोड़ होगा तो पंद्रह सात कितना हो गया बाईस, और घटाओ दो। अब मध्यम कोष्ठक को बंद कर देंगे। देखिए पहले जोड़ होगा उसके बाद घटाओ, तो देखिए ये दोनों जोड़ में है, ये प्लस सात भी देखिए प्लस में है क्योंकि आगे इसके माइनस नहीं लगा हुआ है, तो प्लस सात और प्लस पंद्रह कितना हो जाएगा प्लस बाईस, यानी बाईस आ जाएगा पंद्रह सात जोड़ करके माइनस दो। अब मध्यम कोष्ठक को बंद कर देंगे क्योंकि पूरा हल जब तक नहीं होगा तब तक कोष्ठक नहीं हटाएंगे। तो पाँच प्लस बाईस में से दो गया तो बीस। अब देखिए मध्यम कोष्ठक को हटा देंगे क्योंकि पूरा हल हो चुका है मध्यम कोष्ठक में जो भी था, तो बीस आ गया है, तो, तो बीस प्लस पाँच कितना हो जाएगा पच्चीस, यानी इसका आंसर कितना आ गया पच्चीस।
क्वेश्चन नंबर सात, मध्यम कोष्टक, फिर देखिए छोटी कोष्टक, छोटी कोष्टक यहाँ पे बंद हो गया तो तीस भागा दस छोटी कोष्टक में है, प्लस छः गुने बारह छोटी कोष्टक में भागा नौ। अब देखिए मंझली कोष्टक यहाँ पे बंद हुआ है जाके, तो या मध्यम कोष्टक, ठीक, कुछ भी बोल सकते हैं। तो हम पहले मध्यम कोष्टक को इस तरह लगा लेंगे, तीस भागा दस यानी दस से भागा तीस को देना है तो कितना आ जाएगा दस तिया तीस। तो पहले छोटी कोष्टक को हल करेंगे तो तीन आ गया, देखिए दस तिया तीस, तीन दस से तीस में भागा होगा तो तीन आया, प्लस, तो प्लस का चिन्ह देंगे, बारह छक कितना होता है बहत्तर, बारह छक बहत्तर, तो छोटी कोष्टक को हटा देंगे, ठीक है, बारह छक बहत्तर लिख के अब भागा नौ देंगे। अब मंझली कोष्टक को बंद करेंगे तो ये हो गया जोड़ घटाओ, माफ कीजिएगा जोड़ और भागा, मंझली कोष्टक में जोड़ और भागा है। तो फिर हम मंझली कोष्टक को लगाएंगे तीन प्लस, अब देखिए पहले भाग करेंगे तब जोड़ होता है, तो भाग करेंगे पहले तो नौ से बहत्तर में भाग देना, तो नौ अठी बहत्तर यानी आठ हो गया। और मंझली कोष्टक को बंद करेंगे तो आठ और तीन आप जोड़ देंगे क्योंकि भाग की क्रिया हो गया है, तो आठ तीन ग्यारह, इसका आंसर हो गया ग्यारह। क्वेश्चन नंबर आठ, तो बीस प्लस पाँच गुने चालीस माइनस बत्तीस, देखिए छोटी कोष्टक लगा हुआ है यहाँ पे और मंझली कोष्टक भी लगा हुआ है, तो बीस प्लस मंझली कोष्टक को हम इस तरह लगा देंगे अभी पाँच गुना, पहले छोटी कोष्टक हल करेंगे तो चालीस में से बत्तीस को घटाना है तो कितना आ गया आठ, मंझली कोष्टक को बंद कर देंगे, छोटी कोष्टक अब हटा देंगे तो कितना आ गया देखिए बीस प्लस, अब गुना कर देंगे क्योंकि मंझली कोष्टक में गुना है तो आठ पचे चालीस, ठीक है, तो चालीस बीस अब जोड़ देंगे कितना आ जाएगा साठ, यानी इसका आंसर हो गया साठ। क्वेश्चन नंबर नौ, तो पंद्रह प्लस चार गुने तीन भागा नौ प्लस छः का दो, तो देखिए मंझली कोष्टक लगा हुआ है अभी और छोटी कोष्टक भी है, तो पहले हम क्या हल करेंगे छोटी कोष्टक को, तो पंद्रह प्लस चार गुने तीन कितना होगा बारह, चार तिया बारह, अब मंझली कोष्टक को बंद करेंगे, भागा नौ प्लस, अब देखिए छः का दो है तो छः, तो कोष्टक के बाद हम क्या कर हल करते हैं का को, तो देखिए छः का दो कितना हो जाएगा बारह, यानी का मतलब गुना होता है तो भाग के पहले का को हल करते हैं यानी कोष्टक के बाद, तो कोष्टक हल करने के बाद का को हल करते हैं, तो देखिए छः का दो कितना हो गया छः दूनी बारह, यानी गुना कर देंगे अब हम मंझली कोष्टक हल करेंगे तो पंद्रह बारह कितना हो गया? सत्ताईस। देखिए जोड़ है तो जोड़ का चिन्ह देंगे। अब इसको उतारेंगे भागा नौ प्लस बारह। तो अब भागा, भाग और जोड़ में क्या करेंगे? भाग की क्रिया, तो नौ से सत्ताईस में भाग देंगे तो नौ तिया सत्ताईस प्लस बारह, कितना आ गया आंसर इसका? बारह तीन पंद्रह, बारह तीन कितना आ गया? पंद्रह। तो इस तरह से हम इसको हल कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर दस, तो देखिए कितना है, ग्यारह गुने आठ माइनस बारह गुना सात भागा चार। तो मंझली कोष्टक को इस तरह लगाएंगे, पहले छोटी कोष्टक हल करेंगे तो ग्यारह गुने आठ कितना हो गया? अट्ठासी, ग्यारह अठी अट्ठासी माइनस बारह सते चौरासी, मंझली कोष्टक को बंद और भागा चार। तो अट्ठासी, ग्यारह गुने आठ कितना हो गया? अट्ठासी माइनस बारह सते चौरासी। तो छोटी कोष्टक पहले हम हल कर चुके हैं, अब मंझली कोष्टक हल करेंगे। तो अट्ठासी माइनस चौरासी कितना हो गया? चार, घटा देंगे, अट्ठासी माइनस चौरासी चार हो गया, चार भागा, ये भागा देखिए यहाँ पे देंगे, मंझली कोष्टक भी हटा देंगे क्योंकि चार आ चुका है, तो चार भागा चार कितना हो गया? एक, यानी इसका आंसर कितना हो गया? एक। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, पचपन माइनस बारह प्लस, अब देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या, पचपन माइनस बारह प्लस आठ भागा चार का तीन। ठीक है, तो पहले छोटी कोष्टक हल करेंगे, यहाँ मंझली कोष्टक देखिए लगा हुआ है, तो आठ यानी चार से भागा आठ को देना है तो कितना आ जाएगा? चार दूनी, चार दूनी आठ, तो यहाँ पे दो लिखेंगे का तीन, का तीन लिख दिए। देखिए का तीन के बाद मंझली कोष्टक बंद हो गया है, तो अब हम लिखेंगे पचपन माइनस मंझली कोष्टक बारह प्लस दो का तीन, यानी छोटी कोष्टक हल किए हैं। देखिए उसके बाद का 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 क्रिया करेंगे तो छोटी कोष्टक हल करने के बाद देखिए चार दूनी आठ, यानी इस छोटी कोष्टक हटने के बाद अब का का क्रिया करेंगे तो दो का तीन, यानी दो तिया का मतलब गुना होता है, तो दो का तीन, तो का जब भी रहे तो गुना कर देंगे तो दो तिया कितना हो जाएगा? छः, दो का तीन हो गया छः, मंझली कोष्टक बंद।
पचपन माइनस बारह छः कितना हो गया? अठारह। तो कितना आ जाएगा इसका आंसर? पंद्रह में से अठारह गया तो देखिए मंझली कोष्टक को अब हम हटा देंगे, तो पंद्रह में से आठ गया सात, ये हो गया चार, चार में से गया तीन, यानी पचपन में से अठारह घटाएंगे तो कितना आंसर आ जाएगा? सैंतीस। तो इस तरह हम क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर ग्यारह भी हल कर लेंगे।